Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं 36 size Blouse की कटिंग। तो ये अस्तर के साथ में हम लोग कटिंग सीखेंगे। तो देखो यहाँ पर पहले हम आपको पूरा मेजरमेंट बता देते हैं कि लंबाई कितनी रखनी है इस blouse में। तो लंबाई रखनी है हमें चौदह इंच, सीना है इसका छत्तीस इंच, कमर है इसकी बत्तीस इंच और इसका गला होगा आगे का साढ़े पाँच इंच और पीछे का गला होगा छः इंच। और इसकी बाजू हमें रखनी है, लंबाई में इसको रखना है साढ़े छः इंच और गोलाई इसका यानी कि बॉटम जो होगा वो हमारा होगा साढ़े पाँच इंच, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा पूरा मेजरमेंट हो गया। अब चलो हम लोग यहाँ पर कटिंग करना सीखते हैं। तो देखो जब भी हम अस्तर वाले blouse की कटिंग करते हैं तो सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग करते हैं, मेन फैब्रिक की कटिंग हम बाद में करते हैं। तो इसलिए हम मेन फैब्रिक को साइड में रख देते हैं। अब ले लेते हैं अपना अस्तर। तो इसको पूरा ओपन करेंगे पहले तो। तो देखो फ्रेंड्स, इसको हमने इस तरह से पूरा ओपन करके रखा हुआ है। इसको हमने डबल फोल्ड में करके रखा है। तो देखो इस तरह से हमारा पूरा ओपन है, यहाँ से केवल हमारा फोल्डेड साइड है, ठीक है। तो दो परत में हमने इसको कपड़े को रखा हुआ है, यानी कि दो लेयर में। तो ऊपर की साइड जो है ये हमारा बैक पार्ट होगा और अंदर की साइड जो है कपड़ा वो हमारा फ्रंट पार्ट होगा। जैसे कि यहाँ पर हम लोग फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की दोनों के साथ में कटिंग करेंगे। तो इस तरह से कपड़े को हमने रखा हुआ है। अब देखो यहाँ पर जो ऊपर की साइड है ये हमारा बैक पार्ट है। तो बैक पार्ट की हम लेंथ कितनी लेते हैं तो वो समझ लेते हैं। जैसे कि मेजरमेंट के हिसाब से हमें blouse तैयार रखना है चौदह इंच का, तो उसमें हम डेढ़ इंच प्लस करके लेंगे तो कितना आएगा हमारा, साढ़े पंद्रह इंच आएगा, ठीक है। तो साढ़े पंद्रह इंच हमने डेढ़ इंच क्यों प्लस किया हुआ है, क्योंकि हाफ इंच हमारा ऊपर शोल्डर से जाएगा और एक इंच नीचे की साइड से हमारा बॉटम फोल्ड होगा, जो कि हमें बैक बैक पार्ट में सिर्फ डेढ़ इंच लंबाई में लेना होता है। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर साढ़े पंद्रह इंच की लंबाई लेनी है। इस यहाँ से हमने इस तरह से इंची टेप रखा और ये हमने इसकी लंबाई सिर्फ साढ़े पंद्रह इंच रखी हुई है, ये देखो, ठीक है। अब इसके बाद नीचे की साइड जो हमारा बैक यानी कि फ्रंट पार्ट है उसको हम बैक पार्ट से एक इंच बड़ा लेंगे, क्योंकि बैक वो फ्रंट पार्ट में क्या होता है, हमारी चार प्लेट पड़ती हैं, जो कि एक प्लेट हमारी मतलब दो प्लेटें इधर साइड से पड़ती हैं, तो यहाँ से भी लंबाई में भी पड़ती है, ठीक है। बैक पार्ट में क्या होता है, सिर्फ चौड़ाई में प्लेट पड़ती है, लंबाई वाइज नहीं पड़ती है। तो फ्रेंड्स इसलिए हमने बैक पार्ट में सिर्फ डेढ़ इंच प्लस करके लिया हुआ है और फ्रंट पार्ट में ढाई इंच, ठीक है। तो इस तरह से लंबाई हमारी निकल चुकी है। I hope आपको यहाँ पर लंबाई निकालना आ गया होगा। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ। तो आपको जितना भी blouse तैयार रखना है उसमें से आपको डेढ़ इंच बैक पार्ट में प्लस करके लेना है। और अगर आप यहाँ पर बेल्ट वाले blouse के साथ में कटिंग कर रहे हो तो फ्रंट पार्ट में आपको बैक पार्ट से डेढ़ इंच प्लस करके लेना है और अगर सिंपल blouse है तो फिर आपको एक इंच प्लस करके लेना है, ठीक है।
इस तरह से ये हमारी पूरी लंबाई निकल चुकी है। अब हम इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो ये हमारा कपड़ा कितने लेयर में हो गया है, अब चार लेयर में हो गया है। तो इधर से हम अच्छे से पूरा बराबर से रखेंगे क्योंकि इधर साइड से ही हम अपनी स्लीव्स निकालेंगे। तो इस तरह से हमने इसको अच्छे से बराबर से रख लिया है। अब रखने के बाद ये जो फोल्डेड साइड है ना, इसको हम अपनी साइड को रखेंगे और ये जो ओपन साइड है इसको हम उधर साइड को यानी कि दूसरे साइड को रखेंगे। अब ऐसे रखने के बाद देखो हमने अपनी लंबाई तो निकाल लिया है, बाकी के निशान हमें किस तरह से लगाना है तो वो भी हम सीख लेते हैं। तो कपड़े के बंद भाग से हम गले के लिए निशान लगाएंगे, तो ये हम ढाई इंच पर लगाएंगे छत्तीस साइज के ब्लाउज के लिए। अब जो हमने यहाँ पर निशान लगाया हुआ है ढाई इंच पर, वहीं से हम नीचे की साइड को लेंथ लेंगे। तो गला हमको तैयार रखना है आगे का साढ़े पाँच इंच, तो हम हाफ इंच यहाँ पर प्लस करके लेंगे यानी कि छः इंच लेंगे। तो आपको जितना भी गला तैयार रखना है उसमें सिर्फ हाफ इंच प्लस करके लीजिएगा फ्रंट पार्ट का। अब हम यहाँ पर इधर साइड को एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे, हाफ इंच पर यहाँ पर निशान लगाएंगे और गोलाई कर लेंगे इस तरह से। तो ये हमने यहाँ पर गोलाई कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर हम कपड़े के बंद भाग से शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे। तो कपड़े के बंद भाग से हमने पाँच इंच लिया और नीचे की साइड इसकी लेंथ ले जाएंगे। तो लेंथ हमें कितनी रखनी है, छत्तीस साइज के ब्लाउज के लिए आर्म होल की लेंथ हम साढ़े छः इंच लाएंगे। इस तरह से साढ़े छः इंच लाइन लाने के बाद इधर साइड हम कितनी लाइन ले जाएंगे, तो पहले तो इतनी ड्रॉ कर लेते हैं, लेकिन ये हमें फिटिंग डालना कहाँ पे है, तो ये लाइन हम कितनी ले जाएंगे छत्तीस साइज के लिए हम। तो देखो यहाँ पर अब हम छत्तीस को चार से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा हमारा, नौ इंच आएगा। तो नौ इंच की लाइन हम यहाँ तक ले जाएंगे इस तरह से, ये हमारी फिटिंग होगी। और इसके बाद यहाँ पर हमें दो इंच मार्जिन ले लेना है, तो ये हमारा दो इंच मार्जिन हो गया। अब इसके बाद यहाँ पर हमको अपनी गोलाई देनी है। तो देखो यहाँ पर डेढ़ इंच पर हम बैक पार्ट में देंगे और एक इंच फ्रंट पार्ट में, ठीक है। अब हम इन्हीं दोनों निशानों पर ऐसे गोलाई कर लेंगे। तो इसकी कटिंग कैसे करनी है ये मैं आपको कटिंग करते समय बताऊंगी, अभी सिर्फ निशान लगाते चलिए। तो देखो इस तरह से ये हो गया हमारा फ्रंट पार्ट में कट होगा और ये हो गया हमारा बैक पार्ट में कट होगा, ठीक है। अब सेम इसी तरह से हम कमर का नाप डालेंगे। तो देखो अब हम यहाँ पर नीचे की साइड कमर का नाप डालेंगे। तो कमर का नाप हम कितने पे डालेंगे, तो जो भी आपका कमर साइज है, जैसे कि यहाँ पर है हमारा कमर बत्तीस साइज का है, तो बत्तीस को हम चार से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा हमारा, आठ इंच आएगा। यहाँ पर हमने आठ इंच पर फिटिंग डाला। इसके बाद दो इंच हमें मार्जिन ले लेना है। अब हमने क्या करना है, जो हमने निशान लगाया हुआ है ऊपर से नीचे वाले निशान में इस तरह से लाइन ड्रॉ करके मिला देना है। सेम ऐसे ही मार्जिन वाले निशान से ऐसे नीचे की साइड मिला देना है।
अब इतना हमारा कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद हमको क्या करना है, यहाँ से अपना इंची टेप रखेंगे, नीचे की साइड बस्ट पॉइंट का निशान लगाएंगे। तो ये निशान हम दस इंच पर लगाएंगे, ठीक है। छत्तीस साइज के लिए हमें दस इंच पर निशान लगाना है। अब उसी निशान से हम इधर साइड को डेढ़ इंच पर एक, मतलब डेढ़ इंच छोड़ते हुए ये हमें एक टक्स डालना है। सेम ऐसे ही नीचे की साइड हम डेढ़ इंच छोड़ते हुए एक टक्स डालेंगे और एक टक्स हमें फिटिंग साइड डालना है, तो ये भी हम डेढ़ इंच छोड़ते हुए टक्स डालेंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारे तीन टक्स हो गए हैं। एक टक्स हम इधर साइड डालेंगे, तो ये भी हमें डेढ़ इंच छोड़ते हुए टक्स का निशान डालना है। ये हमारे चार टक्स हो गए, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसकी ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। तो छत्तीस साइज के ब्लाउज में अगर आप शोल्डर डाउन नहीं करोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मैं यहाँ पर शोल्डर बिल्कुल भी डाउन नहीं करूँगी, बस ये जो जॉइंट है इसको हम कट कर लेंगे। तो बस इसकी हम सारी कटिंग कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने सारी कटिंग कर लिया है। अभी इन कपड़ों को रखना है, यहीं से हम बाकी के कपड़े निकालेंगे। अब इसके बाद हमें क्या करना है, अब हम इस बैक पार्ट को अपने बाहर कर देंगे इस तरह से। बैक पार्ट को निकालने के बाद फ्रंट पार्ट को फिर से ऐसे ही रखेंगे और जो हाफ इंच अंदर की साइड हमने डाउन किया था उसे हम कट कर लेंगे केवल फ्रंट पार्ट में। तो देखो इस तरह से ये हमने अंदर की साइड हाफ इंच जो निशान लगाया था उसे हमने कट कर लिया है। अब हम इसको पूरा ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद जैसे हमने इधर निशान लगाया है सेम यही निशान हमें इधर भी छाप लेना है। तो चाक को अच्छे से डार्क करके इधर साइड छाप लेंगे। तो देखो इस तरह से हल्के हल्के से निशान आ जाएंगे। जब आप करोगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। अगर नहीं आ रहा है तो आप इनको एक बार और अच्छे तरीके से थोड़ा सा डार्क कर लीजिएगा और इधर साइड छाप लीजिएगा। तो इस तरह से ये हमारे चारों टक्स कंप्लीट, मतलब दोनों साइड के टक्स कंप्लीट हो गए हैं। यहाँ पर हम बिल्कुल सेंटर वाले पॉइंट से हम यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से, जिससे कि हमें पता चलेगा, क्योंकि इसे हमें कट करना होगा, लेकिन अभी हम इसे कट नहीं करेंगे। इसको हम मेन फैब्रिक में जोड़ने के बाद कट करते हैं। तो अभी हम इसको साइड में रखते हैं। अब हम अपना ले लेते हैं बैक पार्ट। तो बैक पार्ट में हम अपना गला बढ़ाएंगे, ठीक है। तो अब आपको जितना भी गला तैयार रखना है उसमें हाफ इंच प्लस करके लीजिएगा। तो मुझे पीछे का गला इसमें रखना है केवल छः इंच। तो हम यहाँ पर कितना लेंगे, साढ़े छः इंच की लंबाई लेंगे। ये हमने साढ़े छः इंच की लंबाई लिया और इधर साइड को ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेनी है और हाफ इंच पर ऐसे लाइन ड्रॉ करना है, गोलाई कर लेना है। बस इसकी ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। तो आपको जितनी भी लेंथ में चाहिए, यानी कि गला जितना लेंथ में चाहिए उतनी लेंथ लाइएगा और बस इसी तरह से गोलाई कर लीजिए और कट कर दीजिएगा। तो देखो इस तरह से ये हमारा बैक पार्ट भी कंप्लीट हो गया है। अभी हमको इसमें क्या करना है, डॉट के निशान डालने हैं। तो कपड़े के यानी कि इस सेंटर वाले भाग से हम यहाँ पर इधर साइड को चार इंच लाएंगे और ऊपर की साइड भी चार इंच ले जाएंगे।
ये हमारा एक डॉट हो गया। सेम ऐसे ही इधर भी करना है तो चार इंच पर इधर एक पॉइंट देना है और ऊपर की साइड भी चार इंच पर निशान लगाना है इस तरह से। तो ये हमारे दोनों डॉट कंप्लीट हो गए हैं। ये हमारा बैक पार्ट कंप्लीट हुआ। अब यहाँ से हमारा गला निकला हुआ था, जो गले के पास से जो कपड़ा निकला हुआ था वहीं से हम अपनी हुक पट्टी और आई पट्टी निकाल लेंगे। तो साइड साइड से इसको बराबर कर लेंगे और बीच से कट कर लेंगे। तो देखो इस तरह से ये हमारी दोनों पट्टियां निकल चुकी हैं, हुक पट्टी और आई पट्टी। अब इसके बाद जो हमारा कपड़ा साइड से बचा हुआ है यहाँ से हम अपनी स्लीव्स निकालेंगे। तो इसको अच्छे से बराबर से रखेंगे। तो देखो इसको हमने इस तरह से रखा। रखने के बाद यहाँ पर आगे की साइड कपड़ा बराबर नहीं है तो इसको हम पहले बराबर कर लेंगे। ये हमने यहाँ पर इसे बराबर कर लिया है। अब बराबर करने के बाद यहाँ पर हमको इसकी लंबाई कितनी रखनी है, तो स्लीव्स की लंबाई हमें साढ़े छः इंच की रखनी है। तो इस तरह से ये हमने साढ़े छः इंच पर एक निशान डाला। अब हम उसी निशान से नीचे की साइड को लाइन खींचेंगे। तो ये लाइन हमको कितनी ले जानी है, तो जैसे कि छत्तीस साइज का blouse है तो छत्तीस को हम चार से डिवाइड करेंगे तो नौ आएगा और नौ में हम हाफ इंच प्लस करेंगे तो ये हमारा कितना आएगा, साढ़े नौ इंच आएगा। इस तरह से साढ़े नौ इंच पर हमने एक लाइन खींचनी है और इधर साइड को एक लाइन ड्रॉ करनी है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर देख लेते हैं कितना हमारा ढाई इंच पर गोलाई देंगे तो भी अच्छे से सेफ नहीं आएगा, ये बहुत अंदर की साइड को चला जाएगा, अच्छी गोलाई नहीं आ पाएगी। तो इसके लिए हमको क्या करना है, अब नीचे वाले जो पीसेस कट रहे हैं यानी कि ये जो कपड़ा बच रहा है इसको हम कट करेंगे। कट करने के बाद यहाँ पर हम आगे की साइड इन पतले पतले से पीस बना लेंगे इसको और यहाँ पर आगे हम जॉइंट लगा लेंगे। तो बस इसे हम जॉइंट लगा लेते हैं और ये कपड़े को पहले बराबर कर लेंगे जो बराबर नहीं है। तो इस तरह से ये हमने इसको बराबर कर लिया है। अब हम यहाँ पर इसमें जॉइंट लगा के फिर कटिंग करना सीख बताते हैं आपको, ठीक है। तो देखो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने आगे की साइड जॉइंट लगा लिया है। तो दोनों स्लीव्स में हमने जॉइंट लगा लिया है। अब इसके बाद इसको हम रखेंगे कैसे, ये जो हमारा सीधा साइड है ना इसको हम ऊपर की साइड को रखेंगे इस तरह से, और जो इसका सीधा साइड है उसको हम नीचे की साइड को रखेंगे, यानी कि मार्जिन वाला कपड़ा हम ऊपर की साइड को रखेंगे और दोनों का सीधा साइड अंदर की साइड मिला के रखेंगे। अब ऐसे रखने के बाद इसको हम अच्छे से बराबर से रख लेंगे और इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने इसको फोल्ड कर लिया है। अब फोल्ड करने के बाद आगे की साइड से हमें इसमें ऐसे बिल्कुल बराबर करने के लिए एक लाइन खींच देनी है, क्योंकि बराबर कपड़ा नहीं होगा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर अपनी लंबाई निकालेंगे। तो लंबाई हमको अस्तर वाले blouse में कितनी लेनी होती है, जैसे हमें साढ़े छः इंच blouse वो स्लीव्स तैयार रखनी है तो हाफ इंच प्लस करके लेंगे तो कितना आएगा हमारा, सात इंच आएगा।
अब हमने यहाँ पर सात इंच पर निशान लगाया और ये लंबाई तो हमने पहले ही बता दिया कि आपका जितना भी सीने का साइज है उसमें हाफ इंच चार, उसको चार से डिवाइड करने के बाद हाफ इंच प्लस करना है। जैसे कि ये लंबाई हमने कितना लिया हुआ है, छत्तीस साइज का ब्लाउज की कटिंग कर रहे हैं तो छत्तीस को हमने चार से डिवाइड किया तो कितना आया हमारा, नौ इंच आया। अब नौ इंच में हमने हाफ इंच प्लस किया तो कितना आएगा, साढ़े नौ इंच आएगा। तो इसकी लंबाई हमने पूरी साढ़े नौ इंच ली है, ठीक है। अब हम अंदर की साइड कितना निशान लगाएंगे तो ये हम दो इंच पर निशान डालेंगे, इस तरह से एक पॉइंट डालेंगे। अब जो हमने पॉइंट डाला हुआ है वहीं से हम इधर साइड को एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। अब लाइन ड्रॉ करने के बाद यहाँ पर हम गोलाई कर लेंगे। तो देखो ये हमारा आर्म होल साइड जुड़ता है जाके, तो इस तरह से यहाँ पर हमें हल्का सा इस आकार का शेप देते हुए ऐसे गोलाई कर लेनी है। अब आगे की साइड हम बॉटम का नाप डालेंगे तो बॉटम है हमारा साढ़े पाँच इंच, तो साढ़े पाँच इंच पर हमने नाप डाला। अब इसके बाद यहाँ पर डेढ़ इंच मार्जिन ले लेना है। अब हम मार्जिन से इधर साइड को कोने पे बिल्कुल इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद यहाँ से इधर साइड को हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हम इसकी ऐसे ही जैसे हमने निशान लगाया है सारी कटिंग कंप्लीट कर लेंगे। तो देखो इस तरह से ये हमने सारी कटिंग कंप्लीट कर लिया है। अब हम इसको पूरा ओपन करके इस तरह से रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर हमको क्या करना होता है, एक साइड हाफ इंच डाउन करना होता है अंदर की साइड को जो हमारा फ्रंट पार्ट में जुड़ता है। तो इस तरह से बिल्कुल सेंटर पर हाफ इंच अंदर की साइड निशान लगाना है और यहाँ पर हल्की सी इस तरह से गोलाई कर लेनी है और बस इसकी हम ऐसे ही कटिंग कर देंगे। तो देखो इस तरह से ये हमने इसकी कटिंग कंप्लीट कर लिया है। तो ये हमारी स्लीव्स की कटिंग भी पूरी हो गई है। तो देखो फ्रेंड्स, हमें अपने अस्तर वाले कपड़े से फ्रंट पार्ट, बैक पार्ट और स्लीव्स पट्टी और आई पट्टी हमने निकाल लिया है। अब हमें मेन फैब्रिक की कटिंग कैसे करनी होती है, तो चलो अब हम लोग मेन फैब्रिक की कटिंग भी सीख लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने अपने मेन फैब्रिक में ये उल्टा साइड हमने ऊपर के साइड को रखा है, सीधा साइड नीचे की साइड को। अब उल्टे साइड में हमने जितने अस्तर वाले पीस कट किया है उसी के ऊपर हमने इस तरह से रख लिया है। तो ये है हमारा बैक पार्ट। तो यहाँ पर हमारे बैक पार्ट में ये डिज़ाइन आनी चाहिए, तो इसलिए हमने इसको यहाँ पर बैक पार्ट में रखा हुआ है। और ये है हमारा फ्रंट पार्ट जिसमें हमने बीच में रखा है। और ये है हमारी स्लीव्स। तो देखो स्लीव्स के लिए हमें पूरा कपड़ा नहीं मिल पा रहा है क्योंकि यहाँ पे हमें पैटर्न बना हुआ मिला है। तो मतलब ये पैटर्न हमारा स्लीव्स में आना चाहिए। अगर ये पैटर्न नहीं होता तो फिर हमारी स्लीव्स बहुत आसानी से निकल आती। ये पार्ट हम यहाँ रख देते और इधर साइड हमारा कपड़ा बचता उधर साइड, तो एक स्लीव्स हम इधर रख लेते एक उधर। लेकिन यहाँ पर पैटर्न बना हुआ है, हमें ये स्लीव्स में ही लाना है पैटर्न। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर कुछ और नहीं हो सकता, सिर्फ यहाँ पे जॉइंट लगेगा कपड़े पे। तो जॉइंट हम कहाँ से लगाएंगे, अभी हम इसकी सारी कटिंग करेंगे तो यहाँ से जो कपड़ा बचेगा तो दोनों स्लीव्स में हम जॉइंट लगाएंगे। तो जब हम लोग सिलाई सीखेंगे तब हम लोग सीखेंगे कि किस तरह से यहाँ पर जॉइंट लगानी होती है।
अभी हम लोग क्या करते हैं, जैसे हमने यहाँ पर कपड़ा रखा हुआ है, हर जगह से हाफ इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हुए इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। और देखो यहाँ पर कम कपड़ा है इसलिए हमें एडजस्ट करना पड़ रहा है। तो पाइपिंग के लिए भी हमें इसी कपड़े से कपड़ा चाहिए, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा कपड़ा है यहाँ से इस तरह से तिरछे में एक पाइपिंग के लिए कपड़ा हमें और एक भी चाहिए होता है, तो यहाँ से हम निकाल लेंगे, एक पट्टी ये हो जाएगी और एक पट्टी यहाँ से निकाल लेंगे और फिर एक यहाँ से निकाल लेंगे और यहाँ से, तो यहाँ से हमारी तीन पट्टियाँ निकालेंगे, एक यहाँ से चार पट्टी, तो बस हमारा इतने में पाइपिंग कंप्लीट हो जाएगा। तो बस इसकी हम सारे जगह से हाफ इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हुए इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, हर जगह से हम हाफ इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हुए इसकी कटिंग कंप्लीट कर लिया है। और देखो यहाँ पर हमने अभी स्लीव्स की कटिंग नहीं किया है, बस इस तरह से अलग कर लिया है जितना कपड़ा हमें लगेगा। और ये जो हमारे बीच में पट्टी बच रही है यही से हम यहाँ पर ज्वाइंट लगाएंगे। तो कैसे लगाएंगे ये हम लोग स्टिचिंग करते समय सीखेंगे। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। अब देखो यहाँ पर हमने अपना फ्रंट पार्ट और यहाँ से बीच से हमने अपने एक पाइपिंग के लिए कपड़ा निकाल लिया है और एक भी, और यहाँ से हमने तीन पट्टियां निकाल ली है। तो अब हम लोग इसकी सिलाई कैसे करते हैं ये हम लोग अगली वीडियो में देखने वाले हैं। तो उसमें हम लोग सारा कुछ डिटेल में जानेंगे, कैसे जॉइंट भी लगाना है और कैसे सारा कंप्लीट करना है। एक ही वीडियो में सारा कुछ हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। तो अगली वीडियो में हम लोग सब कुछ कंप्लीट करने वाले हैं, तो अगली वीडियो जरूर देखना। और ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर हमारे चैनल पे नए आए हो, पहली बार आए हो, तो चैनल को सब्सक्राइब किए हुए बिल्कुल भी मत जाना अगर आपको सिलाई सीखना है तो। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।